तो हेलो फ्रेंड अनुज तो फ्रेंड आज इस वीडियो में आपके घर में कोई भी inverter है, वो inverter के अंदर क्या क्या दिया गया है वही हम ओपन करके दिखाएंगे। और आपके घर में जो inverter है वो दो तीन साल हो गया है तो आपको थोड़ा सा क्लीन वगैरह करके फिर से आपको ए लगा देना है, तो वो भी पता चल जाएगा क्या आपको क्लीन करना पड़ेगा और कैसे ये जो inverter है ये inverter ज़्यादा साल तक आप यूज़ कर पाएंगे वो भी इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो फिर यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लुमिनस का inverter यहाँ पर लगा हुआ है और एक साइड का Battery यहाँ पर है, सोलर ट्यूबलर Battery है, सी टेन का Battery यहाँ पर लगा हुआ है। तो यहाँ पर जल्दी से चार्ज होगा, जल्दी से चार्ज ख़त्म होगा तो कोई भी Battery में इफेक्ट नहीं आएगा, ये लॉन्ग टाइम के चलिए। और यहाँ पर एक कंट्रोलर भी लगा हुआ है। तो इस इस सब का कनेक्शन का वीडियो ऑलरेडी इस चैनल में तैयार किया हुआ है, तो वो वीडियो देखना है तो ऊपर आई में मिल जाएगा, नहीं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ पर जाकर भी आप लोग देख सकते हैं। फिलहाल और एक बार आप लोग यहाँ पर जो inverter खोलने के पहले थोड़ा सा यहाँ पर जान लीजिए। तो सब inverter में एसी इनपुट और एसी आउटपुट का कनेक्शन रहेगा और एक एक solar inverter है तो ये Battery का कनेक्शन भी यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर रेड और ब्लैक जो है ये Battery का कनेक्शन है और नीचे की साइड में यहाँ पर दो है, ये, ये सोलर के लिए यहाँ पर दिया गया है और एक वायर जो इस साइड में दिया गया है ये आउटपुट के लिए यहाँ पर दिया गया है। तो अभी थोड़ा सा कनेक्शन के बारे में आप लोग देख लीजिए। यहाँ पर यहाँ पर एसी का बोर्ड जो इनपुट हो रहा है यहाँ पर है और एक inverter है। अभी inverter में एसी सप्लाई के लिए यहाँ पर कनेक्शन आप फ्लैग में कर दीजिए और inverter का आउटपुट के लाइन एक फेज़ का जो लाइन है ये हम लोग यहाँ से ले लेंगे। तो जो फेस का लाइन है वो लोड में ऐसे चला जाएगा और न्यूट्रल और अर्थ जो है वो डायरेक्ट आप ले लीजिए ऐसे करके। तो inverter का कनेक्शन यहाँ पर हो गया है। अभी Battery यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव यहाँ पर लगा दीजिए। solar inverter है तो सोलर का पॉइंट भी यहाँ पर दिया गया है, तो सोलर का नेगेटिव पॉजिटिव यहाँ पर लगा दीजिए। तो देख सकते हैं यहाँ पर फुल कनेक्शन हो गया है। अभी ज़्यादा लोड देने वाला जो फ्रिज वगैरह है उसका लाइन यहाँ पर आप पहले inverter के पहले आप यहाँ से आप कनेक्शन कर दीजिए। तो inverter का ऊपर लोड नहीं आएगा, inverter और Battery जल्दी से ख़राब नहीं होगा। तो फ्रेंड आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर ओपन कर लिया है ऊपर की साइड में जो कैबिनेट है। तो कैबिनेट ओपन करने के बाद ऐसे आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर एक आ, जो सर्किट बोर्ड आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं और साइड में एक बड़ा वाला ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। तो जो बोर्ड है, बोर्ड में यहाँ पर बहुत सारा आईसी वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बहुत सारा मॉसफेट लगा हुआ है और हाई क्वालिटी का जो हीटसिंक है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो भी ऑटो कैड होता है, जो भी फुल वोल्टेज होने के बाद यहाँ पर डायरेक्ट जो सोलर से चार्ज होता है सब यहाँ पर इस बोर्ड के अंदर ही सब आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या होता है, दो तीन साल हो गया है ऐसे ही आपको कंटिन्यू चल रहा है, तो इसके ऊपर धूल वगैरह आने के बाद यहाँ पर जो आईसी वगैरह है ये बहुत हीट होता है। जितना सारा यहाँ पर धूल आएगा उसके उसके बाद आ, उस वो तो जो जो भी कंपोनेंट है वहाँ पर इलेक्ट्रिक सप्लाई होने के बाद वहाँ पर थोड़ा सा हीट होता है, हीट जनरेट होता है, तो वो बाहर की तरफ नहीं आएगा, तो वो जो आईसी वगैरह है वहाँ पर जो भी सर्किट का कंपोनेंट है वो कंपोनेंट ख़राब हो जाएगा। तो आपके जो आ, पूरी तरह ये जो inverter है inverter ख़राब हो जाएगा। तो ऐसे दो तीन साल होने के बाद आप ओपन कीजिए, ओपन करके यहाँ पर जितना सारा धूल वगैरह है वो आप क्लीन कर लीजिए। यहाँ पर कूलिंग करने के लिए एक ही फ़ैन यहाँ पर लगा हुआ है, तो फ़ैन तो बस ऊपर की साइड से जो हीट होता है वो हीट निकलता है, मगर जो सर्किट के ऊपर जो हीट होता है वो निकल नहीं पाता है, तो उस वजह से ये ख़राब हो जा, जाता है। और यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर यहाँ पर इस जो डीसी है आपके Battery का जो वोल्टेज है वो डीसी है, और डीसी यहाँ पर इस ट्रांसफार्मर के थ्रू एसी सप्लाई होता है। तो यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर के आसपास भी आप थोड़ा सा क्लीन वगैरह कर लीजिए, ज़्यादा धूल वगैरह आ गया है तो ये ट्रांसफार्मर का कॉइल भी ख़राब हो सकता है। और एक बात, जब आप ये सब काम करेंगे तो ये पूरी तरह यहाँ पर सप्लाई आप डिस्कनेक्ट कर दीजिए, जो एसी सप्लाई हो डिस्कनेक्ट कर दीजिए, और यहाँ पर inverter का जो पावर स्विच है वो भी आप बंद कर दीजिए। उसके बाद आप जो भी काम करना चाहते हैं यहाँ पर कर सकते हैं। और आपके inverter ख़राब हो गया है तो inverter के बिना भी आपके लोड चलेगा, तो वो कैसे होगा? पीछे की साइड में जो एसी सप्लाई के लिए, जो आउटपुट के लिए जो फ्लैग दिया गया है inverter का, तो वही फ्लैग आप डायरेक्ट जहाँ पर आपके inverter का जो इनपुट के लिए जो फ्लैग दिया गया है वहाँ पर आप लगा दीजिए। तो क्या होगा, inverter का बिना भी यहाँ पर डायरेक्ट जो आपके मीटर के थ्रू सप्लाई आ रहा है वो डायरेक्ट आपके लोड में चला जाएगा, आपके घर में चला जाएगा। यहाँ पर बीच में बस inverter Battery लगा हुआ है, तो कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है inverter में, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है Battery में, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो ऐसे करके पीछे की साइड से आप inverter का पीछे की साइड में जो आउटपुट के लिए जो फ्लैग दिया गया है वो फ्लैग निकल लिए, निकल के आप डायरेक्ट जहाँ पर inverter का जो फ्लैग लगा हुआ है वो निकल के वहाँ पर आप लगा दीजिए। तो देख सकते हैं ये हमने अच्छी तरह से यहाँ पर क्लीन वगैरह कर लिया है। यहाँ पर मॉस्केट के ऊपर भी कोई भी धूल वगैरह है तो आप वो सब क्लीन कर सकते हैं। तो ये सब क्लीन करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर बस आप बंद करके फिर से आप यूज़ कीजिए तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगा।
तो फिर ऐसे करके आपके घर में जो भी कंपनी का inverter है वो आप दो तीन साल हो गया है तो ओपन करके एक बार ऐसे करके क्लीन कर दीजिए। धूल वगैरह है, धूल वगैरह जम जाने से क्या होता है वहाँ पर हीट बाहर की तरफ नहीं आता है, इस वजह से यहाँ पर जो सर्किट वगैरह है वो ख़राब हो जाता है। तो इस वजह से आप क्या कीजिए, दो तीन साल हो गया है वो एक बार अच्छी तरह से आप क्लीन कर लीजिए, क्लीन करके फिर से आप लगा दीजिए। तो जो हीट का जो प्रॉब्लम है प्रॉब्लम नहीं आएगा। जो यहाँ पर जो सर्किट वगैरह लगा हुआ है वो बहुत साल तक फिर बैकअप दे देगा। तो यही छोटा सा जानकारी देने के लिए ये वीडियो मैंने तैयार किया है। तो thanks ये छोटा सा वीडियो देखने के लिए, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, और ऐसे और भी वीडियो सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को चैनल दबा दीजिए।